दोस्तों नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Golden Pathshala में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में कक्षा छः के विद्यार्थियों के लिए वार्षिक परीक्षा पेपर विषय सामाजिक विज्ञान का लेकर आए हैं। आप सभी लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, साथ ही चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके अवश्य रखें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। प्यारे बच्चों, ये प्रश्न पत्र है N M zero one code का। अगर आपके विद्यालय में इस कोड का प्रश्न पत्र आता है तो आप इसको जरूर तैयार करके जाएँ, अदरवाइज इसको आप मॉडल पेपर की तरह जरूर पढ़ें। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में दिए गए हैं। आइए देखते हैं। जो पहला प्रश्न बच्चों दिया गया है ये बहुविकल्पी है, इसमें जो सही विकल्प है उसको छांट कर अपनी कॉपी पर लिखना होता है। तो का प्रश्न बच्चों दिया गया है कि सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो आप सभी को पता है कि सौरमंडल का सबसे जो बड़ा ग्रह है वो बृहस्पति होता है। बी ऑप्शन आपका सही है, अर्थात बा वाला ऑप्शन आपको कॉपी पर लिखना होगा। खा वाला प्रश्न है, पृथ्वी से सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? तो पृथ्वी से सबसे निकटतम ग्रह कौन सा है? यम, चंद्र, चंद्र, बुध या शनि। तो सबसे जो निकट है वो अगर ग्रह की बात करें तो आपका बुध हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि चंद्रमा है उपग्रह, शनि है ग्रह, शनि बहुत दूर है, एम तो उससे भी बहुत दूर है, तो इसमें सा ऑप्शन सही जवाब इसमें हो जाएगा। गा नंबर क्वेश्चन है, क्षुद्र ग्रह किन किन ग्रहों के मध्य पाए जाते हैं? तो ये मंगल और बृहस्पति ग्रहों के बीच में पाए जाते हैं। घा नंबर क्वेश्चन है, चंद्रमा पर जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो ये था बच्चों नील आर्मस्ट्रांग। सा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अंगा प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश राज्य का स्थान कौन सा है? तो जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का पहला स्थान है भारत में, तो दा ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो है, उच्च, उचित मिलान कीजिए। इसमें देखो सर्वोच्च शिखर पर्वत शिखर कौन सा है? तो आप सभी को पता है कि सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है वो आपका हो जाएगा। इसमें ऑप्शन कौन कौन सा दिया गया है? नील और प्रशांत महासागर, एंडीज। तो यहाँ पर आप एंडीज लगा दीजिए भाई। सबसे बड़ा महाद्वीप तो एशिया में लगा दीजिए। सबसे बड़ा महासागर तो प्रशांत महासागर में जोड़ दीजिए। संसार की छत ये तिब्बत के पठार को लगा दीजिए। सबसे लंबी नदी तो नील नदी को लगा दीजिए। तो यही आपका बन रहा है मिलान, ठीक है। इसी प्रकार से मिलान करेंगे तो आपका बिल्कुल सही जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन दिया गया है, निम्नलिखित प्रश्नों में से किन्हीं छह प्रश्नों के उत्तर लिखिए। का प्रश्न बच्चों दिया गया है कि ग्लोब पर अक्षांश रेखाओं की संख्या कितनी होती है? तो इसमें बच्चों थोड़ा सा डाउट है, एक सौ इक्यासी लगभग होती है, आप लोग क्लियर कर लीजिएगा।
और खा प्रश्न है, हमारे देश की राजधानी का नाम क्या है? नई दिल्ली आप लिख देंगे। और इसके बाद जो गा प्रश्न दिया गया है, ये भी काफ़ी आसान सवाल दिया गया है कि आग की खोज किस युग में हुई थी? तो पुरा पाषाण काल में। कब हुई थी? तो गा वाले में लिखिएगा पुरा पाषाण काल, ठीक। इसके बाद है घा प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता किस प्रकार की सभ्यता थी? तो एक नगरीय सभ्यता थी। सिंधु घाटी सभ्यता कैसी थी? नगरीय सभ्यता थी। और अंगा है, वैदिक काल में कितने आश्रमों, आश्रम थे, इनका वर्णन करना है। तो वैदिक काल में चार आश्रम थे, जिनको आप लिख सकते हैं ब्रह्मचर्य आश्रम और गृहस्थ आश्रम, वानप्रस्थ आश्रम और संन्यास आश्रम। चार आश्रमों में पूरा जीवन को बांटा गया था। चार वाला प्रश्न है, महाभारत की रचना किसने की थी? तो वेदव्यास ने की थी। चंद्रगुप्त मौर्य कौन था? तो आप सभी को पता है चंद्रगुप्त मौर्य कौन थे, ये लिख दीजिएगा। सोलह महाजनपदों में से दो जनपदों के नाम लिखना है, तो आप काशी और मगध महाजनपद को ले सकते हैं। जहाँ प्रश्न दिया गया है जैन धर्म के संस्थापक कौन थे? तो जैन धर्म के संस्थापक बच्चों आपको लिखना है महावीर स्वामी को। इसके बाद यहाँ है बौद्ध धर्म के संस्थापक कौन थे? तो बौद्ध धर्म के संस्थापक थे महात्मा गौतम बुद्ध या महात्मा बुद्ध। चौथा प्रश्न सही मिलान कीजिए, हर्ष की बहन, तो हर्ष की बहन का नाम था राजश्री। महावीर स्वामी, इन्होंने आ, क्या किया था? महावीर स्वामी भाई गायत्री मंत्र, ऋग्वेद, नवपाषाण काल, तो आगे मिलाते हैं तो पहिए, पहिया हम मिला देंगे नवपाषाण काल से। और महावीर स्वामी ने जैन धर्म की स्थापना की थी। और मंगल ग्रह जो है ये आपका, ये सौरमंडल का एक ग्रह है। और जो गायत्री मंत्र है वो ऋग्वेद में पाया जाता है। तो ये थोड़ा टाइप करने में ही मिस्टेक हुआ है, ये आपको इस प्रकार से मिलान मिलेगा। कैसे मिलेगा? हर्ष की बहन को मिलाना है राज, राजश्री में, महावीर स्वामी को जैन से मिलाना है, और ये आपका जैन इधर नहीं होना चाहिए, इधर होना चाहिए, ठीक है। तो जैन से आपको मिलाना है महावीर स्वामी को। पहिए का आविष्कार नवपाषाण काल में हुआ था, यहाँ से मिला देना है। और जो मंगल है ये सौर मंडल का एक ग्रह है, तो इससे मिला दीजिएगा। और गायत्री मंत्र का उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है, तो इसको आप इससे मिलाना है। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा बता दिया कि आपको मिसप्रिंट हुआ है, तो आप जो है इसको अपना समझ करके हल कीजिएगा। इसके बाद है पाँच नंबर क्वेश्चन, इसमें आपको सही और गलत बताना है। चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को हराया था, तो ये सही है। भारत का नेपोलियन समुद्रगुप्त को कहा जाता है, ये भी सही है। हमारा देश का नाम भारतवर्ष है, ये सही है। भारतवर्ष की राजधानी लखनऊ है, ये गलत है। वेदों की संख्या तीन है, ये भी आपका गलत है। तो ये दो जो घा और अंगा है कथन, ये गलत है, बाकी सही है। तो इस वीडियो में बच्चों बस इतना ही, और आगे की वीडियो में फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।